कि हमारी होसला अवजाई करें, हम से मुखातिब हों, हमें संबोधित करें. मेरे लिए भी उसाजनक है, मेरी उज्या बढ़ाने वाली है, तो मैं सबसे पहले तो इन प्रश्ण करता हूँ, और इस कारकम में सरीक, देश भर के नौजवानों का आभार व्यक्त करता हूँ. देश भर से जो साथी जुड़े हैं, उनको मैं फिर बता दूँ, यहां पर स्री नगर में तापमान काफी नीचे है, हो सकता है, रात होते होते माइनस हो जाएगा. इसके बावजूद भारी संक्या में यहां मेरे विवास साथी अनेक कश्मीरी भाई बहन मोजूद है. एक कश्मीरी की स्पिरीट को दिखाता है, कश्मीरियों की भावना को दिखाता है. बहुच वच्छी वानित तोही सारिनिय कोश आवय बनान। यस तरी गटकारस मंज चुश्ब मुहबत का अलाव जालनी आमरूद। तही नीच कोशाली वापच्छू अभस बेई अकी रटी अव स्वगात हेथामरूद। नवम मुत्यखवब कार्पोरेटरन त पंचन त सरपंचन मुखारब मंज पर विराजबान, जम्मु कश्मीरिय के राजपाल, सिमान सत्मान मलीक जी, मंत्री मंडल में मेरे सहियोगी डॉक्टर जितेंदर सी जी और यहां उपस्देत सभी मेरे भाई और बेहनों। सात्यों आज जम मैं स्रीनगर आया हूँ, तब मैं शहीद नजीर एहमद वानी सहीद, उन सैंकड़ों विरों को सरदा सुमन अर्पित करता हूँ, जिन्नों ने शांती के लिए, रास की रक्षा के लिए, सर्वोच बलिदान दिया है। शहीद लजीर एहमद वानी को उनके इसे अदम में साहस और विर्ता के लिए, कृतक गिराष्ट ने अशोक चत्र से सनमानित किया है। सहीद वानी जैसे युवाही, जम्मु कश्वीर और देश के हर नवजवान को देश के लिए जीने और देश के लिए समर्फित होने का रास्ता दिखाते हैं। मैं जम्मु कश्वीर के लाखों लोगों को भी बदाई देता हूँ, जिन्नोंनों सालों बात पंचायत और शहरी निकायों के चुनाओ करवाएं और अपने नुमाइंदे चुनें। लोग तंतर के प्रती, आपकी निष्ठा, नफ्रत से भरे लोगों के लिए एक बहुत बड़ा संदेश है। कुछ लोगों द्वारा, नेगेटिविटी, फ्यालाने की कोशिश के बीच, दमकियों से बे परवाव, आप जिस संख्या में पोलिंग बूद तक पहुंचे हैं, वो आपके अपने बच्चों के भविश, जम्मु और कश्मीर के विकास की भावना को और पुक्ता करता साथियों, आज मुझे हाँ, करीब साथ हजार करोड रुपिय की योजनाओं का सिलान्यास और लोकारपन करने का आउसर मिला हैं, ये तमाम प्रोजेक्स, सीनगर और आसपास के इलाके के लोगों के जीवन को आसान बनाने में मदद करने वाले हैं, सिख्षा, स्वास और इ इन परियोजनाओं के लिए आप सब को बहुत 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 बढ़ाई, साथियों, जैसे कि आपने देखा, आज स्रीनगर देश की सिख्षा विवस्ता से जुड़े, एक बहुत बड़े कारकम की महजबानी कर रहा है, आप मैंसे बहुत लोगों ने नोटिस किया होगा, क कि चार साड़े चार वर्स पहले, जितने भी बड़े कारकम लॉंच होते थे, या फिर केंद्र सरकार कोई योजनाओं शुरू करती थी, तो वो सब कुछ दिल्ली के विज्ञान बहुन में होता था, लेकिन हमने पुरानी सरकारों की उस कारे संस्कृति को ही बदल दिया है हमारी सरकार ने आविश्मान भारत योजना की शुरूवात जारखन से की, उजवला योजना की शुरूवात उत्तरप्रदेश से की, प्रदानमंत्री बीमा सुरक्षा योजना, प्रदानमंत्री जीवन चोरिती सुरक्षा योजना, पस्छिम मंगाल में जाकर के की, पूरे देश से जुड़े एक महत्पपुन कारकम के लिए हम सभी आज स्री नगर में मौजूद है और ये देश भर का कारकम का लॉंचिंग आज मैं स्री नगर की दर्ती से कर रहा हूँ आ जहां राष्टिय उच्चस्तर शिक्षा वियान यानि रुसा के दूसरे फेश से जुड़े पोजेक्ट की शुरुवात की गई है यही से देश भर में सत्तर नए मौडल डिग्री कॉलेज, ग्यारा प्रोफेशनल कॉलेज, एक महिला यूनिवर्सिटी, साथ से अधिक इंटर्प्रेनर्शिफ, इनोवेशन और केरियर हब का सेलानयास और उद्गारण किया गया है इन में से अनेक संस्तान यहीं जम्मु कश्मीर के लिए भी है साथ को यह दिखाता है कि न्यू इंडिया किस दिशा में चल रहा है नए भारत के निर्मान के लिए हमारा रास्ता क्या है रिसर्च, इनोवेशन, इंक्यूबेशन और स्टार्ट अप्स के लिए एक नया टेंप्रामेंट देश में विख्षित किया जा रहा है देश भर के स्कुलों में बन रही अटल टिंकरिंग लैप्स हो अटल इंक्यूबेशन सेंटर्स हो जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान और जय अनुसंदान का हमारा संकल्प आज और ससक्त हो रहा है इस ससक्तिकरन का गवाह हमारा स्रीनगर बना है, जमुकश्वीर बना है साथियों ये स्टार्ट अप इंडिया अभियान कही असर है कि आज भारत, चीन और अमेरिका के बाद तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप नेशन बन गया है बीते तीन-चार वर्षों में पंदरा हजार से अधिक स्टार्ट अप रेकिनाईज किये जा चुके है इन में से भी लगबग पचास प्रतिसर स्टार्ट अप टियर वन टियर टू शहरों में स्टापीत रहे है साथियों स्टार्ट अप के साथ साथ देश इके ग्रामिन इलाकों में टेक्नलोजी का विस्तार भी हमारी प्राथिकता में है आज देश भर में तीन लाग से अधीक कौमन सर्विस सेंटर ग्रामिनों को डिजिटल सेवाएं तो देही रहे हैं लाखों युवाओं को रोजगार से भी जोड रहे हैं आज बांदीपुरा में राज का पहला ग्रामिन बीपीओ भी खुल गया है इससे बांदीपुरा के विवाओं के लिए नए अवसर का द्वार खुला है भावी और बैनों जितने भी प्रोजेक्स का सिलान्यास और उदगातन आज किया गया है ये देश के ऐसे जिलों में शुरू किया जा रहा है जो विकास की दोड में आगे बढ़ने का प्यास कर रहे हैं रूसा के दूसरे चरण में देश के पौने चार सो जिलों में उत्कुर्ष्ट सिक्षन सवस्तान तयार किये जा रहे हैं अवसरों की समानता की तरफ एक और बड़ा कदम है मुझे भी स्वास है कि इन सभी जिलों की विवाओं को जब अपने घर के पास ही अच्छे सवस्तान मिल जाएंगे तो वो अपने टैलेंट को और निखार पाएंगे अपनी स्कील को और तराश पाएंगे साथियों जब मैं न्यू इंडिया के नए आत्म इस्वास की बात करता हूँ तो उसके पीछे एक ठोस आधार रहता है जमु कश्वीर की बेटी नौ साल की तजामुल इस्लाम जैसे देश के अनेक साथी हैं जो मुश्किल हालात में भी कुछ करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं केंदर सरकार आप सभी युवासाथियों के उस उत्सा इस उगंग को और उडान देना चाहती है इसके लिए खेलों इंडिया अभियान के तहट एक बहुत बड़ा टैलेंट हंट कारकम देश्ट में चल रहा है छोटे छोटे शोटे शहरों कश्वों में स्पोर्ट की देव बैतरीन सुविता हैं तैयार की जा रही है यहां जम्मु कश्मीर के 22 जिलों में भी मल्टी पर्पस पॉर्ट हॉल बनाने की योजना शुरू की गई है आज भी गांदर बल में ऐसे ही एक इंडोर स्टेडियम का उद्गाटन किया गया है साथियों जम्मु कश्मीर में बीते 7-8 महिनों में विकास की गती को तेज करने का प्रयास किया गया है यहां के सामान्य मानवी का जीवन आशान हो इसके लिए यहां का प्रशासन जुटा हुआ है मुझे बताया गया है कि अनेक ऐसे प्रोजेक्ट जो 10-10-20-20 साल से अटके हुए थे वो भी अब पूरे कर लिए गये है बीते दो मेहने में सैंकडो डॉक्टरों की भरती हो या बारा मुला का पूल हो ऐसे अनेक प्रोजेक्ट पूरे किये गये है मैं जम्मु कश्मीर के एक-एक नागरी को बधाई देता हूँ कि आप सभी ने पिछले साल सितंबर में ताय समय से पहले ही राज को खूले में सौथ से मुक्त गोशित कर दिया आप बधाई के पात्रा है मुझे ये भी बताया गया है कि जम्मु कश्मीर को देश का पहला ऐसा राज्य बनने का लक्ष रखा गया है जहां हर गांग गांग तक पाइप से पीने का पानी उपलब्द होगा ये बहुत सरानिय प्रयास है साथियों हमारी सरकार में तैस समय सिमा में लक्ष को प्राप्त करने का इमानदार प्रयास किया जाता है आप सभी को याद होगा कि लाल के लिए से मैंने एक हजार दिन के भीतर देश के अठारा हजार से अधिक उन गाउं तक बिजली पहुँचाने के लिए अलान किया जो स्वतंतरता के इतने वर्षों बाद भी अंदरे में गुजारा करते थे उस लक्ष को समय सिमा के भीतर ही पुरा कर लिया गया इसके बाद सवभागे उजना के तहट देश के करोडों परिवारों को मुक्त बिजली कनेक्शन देने का भ्यान चल रहा है लगभक धाई करोड कनेक्शन दिये जा चुके हैं और बहुत जल्द बाकी घरों को भी रोशन किया जाएगा मुझे खुशी है कि जम्मु कश्मीर में भी अब करीब करीब हर परिवार तक बिजली का कनेक्शन पहुच चुका है इसके लिए मैं यहां के लोगों को बिजली विबाग से जुड़े हर कर्मी को हर इंजिनियर को रुदैपुरवक बढ़ाई देता हूँ राज्य सरकार की पूरी टीम को बढ़ाई देता हूँ सात्यों जम्मू कश्बीर मैं हर गर तक बिजली पहुंचाने के साथ साथ परियापत बिजली देने की कोशिच भी की जा रही है ले लदाक करगिल हो जम्मू हो या फिर अपसरी नगर तीनों जगों पर आज बिजली उत्पादन और ट्रांस्पिर्शन से जुड़े अनेक बड़े प्रोजेक्स का लोकारपन और सिलान्याद एक ही दिन में करने का मुझे मौका मिला है यहां की बिजली जरुनतों को देखते हुए आज आजी के बाद पहली बाद इतने व्यापक स्तर पर काम हो रहा है हमारी सरकार की कोशिश है कि पहले जो भारत के हग का पानी बेकार में बह जाता था उसकी एक एक बुंद का उप्योग जम्मू कश्मीर के हित में किया जाए इसी सोच के साथ अनेक पावर प्रोजेक्स यहां शुरू किये गए है साथ को यह तमाम प्रोजेक्स देश भर में इंफरस्ट्रक्चर को लेकर सरकार की प्रात्मिकताओं का परणाम है सडक हो बिजली हो शिक्षा हो या फिर स्वास्त मूल सुविधाओं के निर्माण में देश तेजी से आगे बढ़ रहा है जम्मू कश्मीर के हेल्थ इंफरस्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए जम्मू और पुलवावा में बनने वाले दो एम्स का आज ही सिलान्यास किया गया है इन दोनों संस्तानों से राज के स्वास्त सेक्टर में बहुत बड़ा बड़लावाने वाला है साथियों हम आधुनिक अस्पताल तो बनाई रहे हैं दुनिया की सबसे बड़ी हिल्थ केर स्कीम आईश्मान भारत पी एम जैबी चला रहे हैं देश के इतिहास में इतनी बड़ी हिल्थ केर स्कीम गरीबों के लिए पहले कभी नहीं बनी है इस योजना के तहट गरीबों का हर वर्ष पांच लाख रुपिये तक का मुप्त इलाज सुनिश्चित हुआ है देश के लगभग पचास करोड गरीब बहन भाई इसके दाइरे में हैं जिसमें से तीस लाख लाभारती जम्मु कश्मीर के ही है सात्यों आयुश्मान भारत योजना की विज़र से अब तक देश में दस लाख से अधिक गरीब मरीजों का मुप्त इलाज किया जाशुका है अभी तो इस योजना को सो दिन अभी अभी पूरे हुए है इतने कम समय में दस लाख लोगों के मेजर सरजरी उनकी मुसिबत के मैसे एक प्रकार जे जो दो दो तीन तीन साल से मौत का इंतजार कर रहे थे उनको आज एक नई जिन्द की मिली है इस योजना के तहट एवरेज हर दिन दस हजार से अधिक हमारे गरीब परिवार के भाई भें मुप्त इलाज पा रहे हैं और ये पचास करोग लोग ये दुनिया की सबसे बड़ी योजना है अमेरिका, कैनेडा और मैक्सिको इनकी जी टोटल पॉपुलेशन है उससे जादा लोगों के लिए हमारी आईश्वान भारती योजना है अब कल्पना कर सकते हैं कितना बड़ा का हूँ साथ ये आईश्वान भारत जैसी योजना एक भारत स्रेश्ट भारत का भी सर्वत्तम उधारा है क्योंकि जम्यू कश्मिर का लाभारती देश में कहीं भी जोजना का लाभ ले सकता है माली जहाँ यहाँ से मुंबई गए और कुछ बिमारी आ गई आप इस यहाँ पर अगर रजिस्टर हैं तो मुंबई के अस्पताल में भी आप तुरंत बिना खर्च किये लाभ ले सकते हैं मुंबई का कोई वेक्ति यहाँ सेजनगर के अंदर घुमने फिर न आया है कुछ मुसीबत आई वो यहाँ फाइदा ले सकता है सरकार सारी वेवस्ता करने के लिए वेवस्ता बनाई भी संसाधनों की साजेदारी की यही शक्ति हमारे देश की सबसे बड़ी ताकत है हर मुश्किल परिस्तिति में एक दूसरे के काम आ सके यही भारत की आत्मा है यही कश्मीर की भावना है साथ यो इसी कश्मीरियत की का तकाजा है कि हिंसा के दौर में जिन कश्मीरी पंडित बहन भाईयों को यहां से अपना घर अपनी जमीन अपने पुरवजों की आदों को छोड़ कर जाना पड़ा है उनको पूरे सम्मान से यहां बसाया जाए प्रधान मंतरी विकास पैकेज के जरिये हम इसके लिए कोशिश कर रहे हैं राज प्रशाशन ने वेशू और सेखपोरा में ट्रांजीट आवाज बनाने शुरू कर दिये हैं आज मुझे बांदीपुरा और गांजेर बल में ट्रांजीट आवाज की सुविधा का विस्तार करने वाली योजना का सेलान्यास करने का आउसर मिला है ये योजना भी प्रधान मंतरी विकास पैकेज करना का ही हिस्सा है साथियों यहाँ पर करीब साथ सो फ्लैट बन जाने के बाद विस्ताफित परिवारों को नई छत मिलेगी सरकार का प्रयास रहेगा कि जो भी यहाँ वापस आना चाहते हैं उन्हें पूरी सुरक्षा और सम्मान के साथ यहाँ जगह मिले साथियों कश्मीरी विस्ताफितों को रोजगार के अउसर देने के लिए भी सरकार प्रतिवत्द हैं वर 2015 में गोशित पी-म डेवलोप्मेंट पैकेज के तहट राज्य प्रशासन ने तीन हजार नियोक्तियों की स्विक्रूति दे दी है मुझे विस्वास है कि जल्द ही ये भरतियां हो जाएगी साथियों जैसा कि मैंने शुरू में जिक्र किया कि जम्मु कश्मीर के हीरो शहीद नजीर अहमद बानी शहीद महमद औरंग्जिब और तजामुल हुसेइन जैसी हुआ है जो शान्ति और देश के बहतर भविश के लिए समर्पित रहे हैं हीरो वही है जो सपने पूरा करने के लिए जीता है वो सबसे बड़ा कायर है जो दूसरे के सपनों को मारता है आज पुरा देश निर्दोष नियत थे कश्मीरी बेटे बेटियों के हत्या होते देखकर आक्रोश में है सिर्व इसलिए कि वो नवजवान सांती चाहते हैं जीना चाहते हैं उन्हें आतंगबाद का सिकार बनाये जा रहा है यही यहां के आतंगबाद की सच्चाई है मैं आज आपको जम्मु कश्मीर के नवजवानों को और पुरे देश को यह विस्वाद दिलाता हूँ इस आतंग का पूरी ताकत से मुकाबला किया जाएगा हर आतंगी को मुँतोर जवाब दिया जाएगा सर्जिकल स्ट्राइक करके हम पूरी दुनिया को बता चुके हैं कि अब भारत की नई नीती और नई रीती क्या होती है हम जम्मु कश्मीर में भी आतंगबाद की कमर तोड़ करके ही रहेंगे जम्मु कश्मीर का विकास यहां के लोगों का विकास यह हमारी प्रात्विक्ता है और हमेशा रहेगी मैं एक बार फिर आप सभी को सिक्षा से जुड़ी योजनाओं की सरुवात के लिए इंफरस्टेक्टर से जुड़ी परियोजनाओं के लिए बहुत-पथ सुपकामनाई देता हूँ बहुत-बहुत-बधाई देता हूँ और मैं भी स्वाद दिलाता हूँ अटल भी हरिवाजपई जो सपनाख देखते थे उन्होंने हमें विरासत में जो काम दिया है उसमें हम एक पत्ती बर भी पीशे नहीं हटेंगे उस भावना को हम साकार करके दिखाएंगे और इसके लिए चाहे लदाक हो चाहे सीरिय अगरवेली हो चाहे जम्बू हो एक-एक नागरी को साथ लेकर के सबका साथ सबका विकास का मंत्र लेकर के हम वही खुशाल कश्मीर शान्त कश्मीर पुरे हिंदुस्तान को निवता देने वाला कश्मीर हरी भरी इस वादियों में खुशाली के दिन वाला कश्मीर उस सपनों को पूरा करने के लिए जो भी आवशक है वो कदम हो उठाएंगे हमारा हर यहां का परिवार हमारा यहां का हर बच्चा उनका उजवल बविश यही भारत के उजवल बविश का जीता जागता सम्मंद है उस सम्मंदों को बरकार अरतर हुए हम इस बात को आगे बढ़ाने के लिए बरसक प्रयास करते रहेंगे इसी विश्वास के साथ मैं फिर एक बार आप सबको रजय से बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ धन्यवाद